आज मैं मटर पनीर की सब्ज़ी बनाने जा रही हूँ। मटर पनीर की सब्ज़ी बनाने के लिए हमें चाहिए 250 ग्राम पनीर क्यूब में कटे हुए, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार। गार्निश के लिए बारीक कटी हुई हरी धनिया की पत्ती, दो प्याज मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए, दो छोटा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, दो बड़े चम्मच तेल, आधी कटोरी फ्रेश क्रीम, एक कटोरी बारीक पिसा हुआ टमाटर प्यूरी जिसे मैंने मिक्सी में डालकर पीस लिया है, और एक कटोरी फ्रोजन मटर। आइए अब हम मटर पनीर बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने गैस ऑन करके एक कढ़ाई रखा है, इसमें मैंने दो बड़े चम्मच तेल डालकर गर्म कर दिया है। अब इस गर्म तेल में मैं प्याज डालूँगी और इसे अच्छी तरह से तेल में गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करूँगी। अब हमारा प्याज गोल्डन ब्राउन हो चुका है। इसमें हम अदरक लहसुन का पेस्ट मिलाएँगे और अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब इसमें मैं हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर डालकर अच्छी तरह से मिला लूँगी। गैस का फ्लेम आप थोड़ा मीडियम में रख लेंगे और इसमें स्वाद अनुसार नमक भी डाल दूँगी। इसे अच्छी तरह से मिलाऊँगी। अब ये अच्छी तरह से मिल गया और फ्राई भी हो चुका है। अब इसमें मैं टमाटो प्यूरी डाल दूँगी और इसे भी अच्छी तरह से मिलाऊँगी।
अब इसमें मैं एक कटोरी फ्रोजन मटर डाल दूँगी और इसे भी अच्छी तरह से मिलाऊँगी। अब मैं ढक्कन लगाकर इसे पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पे फ्राई करूँगी। अब पाँच मिनट हो चुके हैं, हम कढ़ाई का ढक्कन खोलकर देखते हैं। ये देखिए, हमारा मसाला भुन चुका है और तेल भी ऊपर आ गया है। अब इसमें मैं गरम मसाला पाउडर डालूँगी और अच्छी तरह से मिला लूँगी। और साथ ही पनीर के क्यूब्स भी हम इसमें डाल देंगे और अच्छी तरह से मिला लेंगे। और गैस का फ्लेम हम अभी एकदम स्लो में करें हैं और इसे सिर्फ दो मिनट तक अच्छी तरह से मिलाएँगे। और अब फ्लेम थोड़ा सा तेज कर लेते हैं। इसे थोड़ी देर के लिए ढक देंगे। ताकि मसाला इसके अंदर अच्छी तरह से मिल जाए। अब हम कढ़ाई का ढक्कन खोल लेंगे और इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब हम गैस बंद कर देते हैं और लास्ट में मैं इसमें आधी कटोरी क्रीम मिलाऊँगी और अच्छी तरह से इसे मिला लूँगी। इस तरह से हमारा ये स्वादिष्ट मटर पनीर की सब्जी तैयार है। हम इसकी प्लेटिंग कर लेंगे। यदि आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।